नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities. मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के रात्रि भोज में शामिल होने के लिए नीतीश कुमार निकल गए हैं। आपको बता दें कि आज ही Bihar से नीतीश कुमार दिल्ली आए हैं और राष्ट्रपति के द्वारा आयोजित इस रात्रि भोज में वो शामिल होंगे। पिछले साल नीतीश कुमार एनडीए से रिश्ता तोड़ करके महागठबंधन में शामिल हुए थे और फिर तेजस्वी यादव के साथ मिल करके उन्होंने Bihar में सरकार बनाई और फिर पूरे देश भर में घूम करके विपक्ष को मजबूत किया, विपक्ष को एक मंच पे लाने की कोशिश की और जो विपक्ष आज के समय में जो इंडिया गठबंधन के नाम से जानी जा रही है उसका सूत्रधार भी नीतीश कुमार हैं। और इन सब के बीच कह सकते हैं एक लंबे अरसे बाद नीतीश कुमार प्रधानमंत्री Narendra Modi से भी मिल सकते हैं। एक लंबे समय तक नीतीश कुमार एनडीए के साथ ही रहे हैं, बीजेपी के साथ उन्होंने सरकार चलाई है, केंद्र में भी प्रधानमंत्री के साथ रहे हैं, Bihar में भी साथ में रहे हैं और अब नीतीश कुमार विपक्ष के एक बड़ा चेहरा है, विपक्ष को एकजुट कर रहे हैं और 2024 में Narendra Modi को हराने की बात भी कर रहे हैं। लेकिन जी ट्वेंटी के शिखर सम्मेलन में वो रात्रि भोज में शामिल होकर के क्या Narendra Modi से कुछ अलग गुफ्तगू करेंगे, क्या बातें होंगी, ये काफ़ी अहम माना जा रहा है। लेकिन जी ट्वेंटी जो दिल्ली में आयोजित है, जो कह सकते हैं दुनिया का एक बड़ा वैश्विक मंच है, इसमें इस रात्रि भोज में नीतीश कुमार के अलावा देश के कई राज्यों के मुख्यमंत्री भी शामिल होंगे, विदेशी मेहमान भी इस रात्रि भोज में रहेंगे। कहा जा रहा है कि रात्रि भोज काफ़ी इम्पोर्टेंस रखता है अपने आप में, क्योंकि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन वैश्विक मंच है और दुनिया के 20 सबसे महत्वपूर्ण देश और जो संगठन है उसके राष्ट्राध्यक्ष इस रात्रि भोज में रहेंगे। उसमें नीतीश कुमार को भी निमंत्रण भेजा गया है राष्ट्रपति की ओर से। नीतीश कुमार Bihar का प्रतिनिधित्व करेंगे। कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार इस रात्रि भोज में शामिल होंगे और बीजेपी के कई बड़े नेताओं से भी उनकी मुलाकात संभव है, प्रधानमंत्री से भी वो मिल सकते हैं, राष्ट्रपति से भी मिल सकते हैं, विदेशी मेहमानों से भी उनकी मुलाकात हो सकती है और कैसे वो Bihar को आगे बढ़ा रहे हैं, कैसे Bihar में काम कर रहे हैं, इसकी भी चर्चा होगी। लेकिन जो सबसे अहम जो कड़ी ये है कि क्या नीतीश कुमार प्रधानमंत्री के साथ मिलकर के कुछ और उनके साथ बातचीत होगी, क्योंकि आज के समय में नीतीश कुमार जो इंडिया अलायंस है, जो विपक्षी गठबंधन है, उसका सबसे बड़ा नाम है और नीतीश कुमार जगह जगह घूम करके बीजेपी को हराने की बात कर रहे हैं। Narendra Modi के जो कमियां हैं, जो Narendra Modi के नीति है, उसका आलोचना भी कर रहे हैं। ऐसे में किस उत्साह के साथ, किस तेवर में नीतीश कुमार प्रधानमंत्री के साथ मिलते हैं, क्योंकि एक लंबे समय तक नीतीश कुमार एनडीए के साथ ही रहे हैं और कई जगहों पे नीतीश कुमार का तारीफ प्रधानमंत्री Narendra Modi भी कर चुके हैं। ऐसे में नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री Narendra Modi के बीच में जो मुलाकात होगी वो देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। अहम माना जा रहा है कि ये मुलाकात क्या कुछ और भी रंग ले सकती है। लेकिन जो इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि नीतीश कुमार रात्रि भोज में शामिल होने के लिए निकल गए हैं। दिल्ली से सौरभ राय, लाइव सिटी।